नमस्कार दोस्तों के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है जब किसी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर किसी एक दवा से नियंतरन में न हो रहा हो तब डॉक्तर दो दवाओं के कॉंबिनेशन वाली सिल्निकैप टीम टैबलेट को लेने की सला दे सकता है सिल्निकैप टीम टैबलेट का उप्योग हाइपरटेंशन होने पर किया जाता है यानि जिन व्यक्तियों का ब्लड प्रेशर अधिक रहता है उन व्यक्तियों में ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए सिल्निकैप टीम टैबलेट का उप्योग किया जाता है सिलनी कैप TM टैबलेट ब्लड प्रेशर को कम करती है और दिल का दौरा पढ़ने का और लक्वा लगने के जोखिम को कम करती है क्योंकि लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वज़ा से किड्नी फेलियर, हार्ट फेलियर, दिल का दौरा पढ़ने का और लकवा लगने का जोखिम अधिक हो जाता है। इसके अलावा लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वज़ा से आखों की ब्लड वेसल भी डैमेज हो सकती है और आखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है। एक नॉर्मल व्यक्ति का ब्लड प्रेशर 120-80 होता है। अगर किसी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर उपर वाला 140 से ज्यादा और नीचे वाला 90 से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति का ब्लड प्रेशर ज्यादा है। साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में सिल्निकैप TM टैबलेट की वज़़से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में सिल्निकैप TM टैबलेट की वज़़से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं। इसके अलावा कुछ व्यक्तियों में सिल्निकैप TM टैबलेट की वज़़से जुखाम और गले में खराश या गले में इंफेक्शन भी हो सकता है। अब हम डिसकस करेंगे कि सिल्निकैप TM टैबलेट को कैसे लेना रिक्मेंडेड होता है। सिल्निकैप TM टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। सिल्निकैप TM टैबलेट को खाना खाने के बाद लेना ज्यादा अच्छा होता है। आम तोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर सिल्निकैप TM टैबलेट को दिन में केवल एक बार ही और शाम को सोते समय लेने की सलाह देते हैं। सिलनिकैप टीम टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको सिलनिकैप टीम टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि सिलनिकैप टीम टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। सिलनिकैप टीम टैबलेट के साथ दर्थ को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली नौन-स्टेरोइडल एंती-इंफलमेटरी दवाईया जैसे एसिकलोफने, डाइकलोफने, आईबुप्रोफेन और निमसुलाइड आधी दवाओं को सिलनिकैप टीम टैबलेट के साथ इन दवाओं को लेने से सिलनिकैप टीम टैबलेट की प्रभावशीरता कम हो सकती है, और इसके अलावा किड्नी डैमेज होने का भी जोखिम अधिक हो जाता है, ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंतरन में करने के लिए आपको सिलनिकैप टीम टैबलेट के साथ- नमक का सेवन कम करना चाहिए, स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए, और अगर आपके शरीर का वजन ज्यादा है, तो शरीर के वजन को कम करना चाहिए, इसके अलावा ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंतरन में करने के लिए आपको रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए सिलनिकेब टीम टैबलेट के साथ आपको शराप का सेवन नहीं करना चाहिए और सिलनिकेब टीम टैबलेट को लेने के बाद जाइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतरकता की आवशकता होती ह क्योंकि सिलनिकैप TM टैबलेट को लेने के बाद कुछ व्यक्तियों को मीन अधिक आ सकती है। ट्रेग्मेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए सिलनिकैप TM टैबलेट का सेवन करना सुरक्षितवर रेक्मेंडेड नहीं है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका सिलनिकैप TM टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।